हेलो डियर स्टूडेंट फ्रेंड्स, इस ट्यूटोरियल में हम Magnolia Class 5 की जो बुक है उसका एक लेसन है The Happy Prince. ये स्टोरी Oscar Wilde की है। He was born in Ireland. तो वो एक आयरिश इंग्लिश राइटर थे और बहुत ही प्यारी प्यारी कहानियाँ उन्होंने लिखी। उसी में से एक कहानी है, बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोरी है ये। यहाँ इसे अडाप्ट करके दिया गया है, मतलब कि इस स्टोरी को छोटा करके दिया गया है। जो पूरी स्टोरी है वो इसमें नहीं दी गई है, बट जो मेन पार्ट स्टोरी का वो यहाँ पर है। और जब हम स्टोरी को आगे बढ़ाएंगे तो आप देखेंगे कि आप बिना प्रभावित हुए नहीं रह सकते। The kindness, pity, sacrifice, care for the people, love for the people, sympathy, empathy, all the virtues you will find in this short story. Story तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे डायलॉग के रूप में स्टोरी दी गई है, इस तरह से स्टोरी रियल में है नहीं। तो नरेटर वो है जो बात को बता रहा है, मतलब कहानी को सुना रहा है। High above the city on a tall column, तो शहर में एक ऊंचा सा कॉलम, मतलब एक स्तंभ बना के, है ना, बड़ा सा खंबा टाइप का, बहुत अच्छा सा ऊंचा सा बना के, stood the statue of Happy Prince. वहाँ पर एक मूर्ति लगाई गई, स्टैचू लगाई गई, और वो हैप्पी प्रिंस की स्टैचू थी। मतलब उसे शहर के लोग दूर से देख सकते थे उस स्टैचू को, जैसे स्टैचू ऑफ लिबर्टी है, है ना, स्टैचू ऑफ यूनिटी है इंडिया में, तो उस तरह से। ही वॉज कवर्ड, मतलब जो स्टैचू थी उसको कवर किया गया था, मतलब उसके ऊपर लगाया गया था ऑल ओवर पूरी स्टैचू पर लीव्स ऑफ फाइन गोल्ड, मतलब कि बहुत ही बहुत ही हाई क्वालिटी के सोने की परत चढ़ाई गई थी उसके ऊपर। मतलब कि जो स्टैचू थी वो पूरी गोल्ड की नहीं थी, पर उसके ऊपर गोल्ड का की एक कवरिंग थी। वन कोल्ड विंटर्स नाइट, एक कोल्ड विंटर नाइट की बात है, ठंड का समय था, रात का समय था। अ लिटिल स्वालो, स्वालो बहुत ही हवा में उड़ने वाला पसंदीदा पक्षी होता है, छोटा पक्षी होता है, but it likes to fly in air for longer times. Landed on the prince statue, तो स्टैचू, प्रिंस के स्टैचू पर आकर वो उतरता है। Just as the swallow put his head under his wings to sleep, तो स्वालो जो है वो अक्सर पक्षी जब सोते हैं तो पीछे की तरफ अपना सिर करके पंख में अपने सिर को छुपा के सोने की कोशिश करते हैं। तो वो जैसे ही सोने को जा रहा होता है, मतलब रात को उतरता है, हवा में उड़ रहा होता है कि चलो मैं सो लूँ कुछ, a large drop of water fell on him, तो उस स्वालो के ऊपर एक बहुत बड़ी मतलब पानी की बूंद गिरती। अब यहाँ पे लार्ज ड्रॉप का मतलब ये है कि पक्षी छोटा सा होता है तो एक पानी की बूंद भी उसके लिए बड़ी है, जितनी की बड़ी हमारे लिए नहीं होगी। देन अनदर ड्रॉप फेल, और फिर एक और बूंद गिरी। The eyes of the Happy Prince of full of tears, वास्तव में वो जो पक्षी था ना, तो वो जो प्रिंस था तो पेडेस्टल पे था, उसको खड़ा किया गया था। तो जब वो यहाँ पे उतरता है सोने के लिए तो उसकी आँख से आंसू गिरता है जो इसके ऊपर गिरता है। Which were now running down his golden cheeks, और वो आंसू जो प्रिंस था उसके सुनहरे गालों पर से लुढ़कते हुए आ रहे थे। The little swallow was filled with pity, the little swallow ने उसे देखा तो दया से उसका दिल भर आया। मतलब he was filled with kindness कि देखो क्या बात है, प्रिंस क्यों रो रहा है। तो देखिए वन वर्चू यहाँ पे, कोई दुखी हो, तकलीफ में हो, रियल मतलब उसको कष्ट हो, तो हमारे अंदर पीटी की भावना आनी चाहिए।
तो उसके ऊपर बहुत तरस है। स्वालो कहता है वाई आर यू क्राइंग. अब यहाँ से डायलॉग शुरू होता है। नरेटर ने अपनी बात बताई कि मतलब क्या क्या हो रहा होता है वहाँ पे। दरअसल नरेटर जो होता है ना, he is the witness to the story. वो अपनी आँख से जैसे देख रहा हो तो बता रहा हो। वाई आर यू क्राइंग, तुम क्यों रो रहे हो? स्वालो ने कहा। प्रिंस ने कहा, अब यहाँ आपको इमेजिन करना है कि दोनों के बीच में बातचीत हो रही है। I used to be the happy prince, मैं कभी एक बहुत ही खुश राजकुमार हुआ करता था। When I was alive and had a human heart, और जब मैं जीवित था तो मेरे अंदर एक ह्यूमन हार्ट था। ह्यूमन हार्ट का मतलब भाई जब वो जिंदा है तो वो एक ह्यूमन बीइंग है, और एक ह्यूमन बीइंग जो लाइव है उसके अंदर एक ह्यूमन हार्ट तो हो गई, जैसे आम लोगों का होता है दिल। यहाँ हार्ट का मतलब है कि वेयर आवर फीलिंग्स अराइज, जहाँ पर हमें फीलिंग्स इमोशंस होते हैं वही हमारी हार्ट का प्लेस है यहाँ पे लिटरेचर में। I didn't know what tears were, मुझे पता ही नहीं था कि आंसू क्या होते हैं। मतलब वो राजा का बेटा था भाई, तो उसे कोई कमी तो रही नहीं होगी। आई नेवर केयर्ड फॉर, मैं कभी किसी चीज़ की परवाह नहीं करता था। फॉर मतलब किसकी परवाह नहीं करता था। व्हाट ले, ले मतलब पड़ा हुआ है, beyond the high walls of my place. दरअसल मैं महल में रहा करता था और महल के चारों तरफ जो दीवार थी, मतलब अहाता टाइप का था, है ना, बड़ा सा गेट होता है, फिर हम महल में प्रवेश करते हैं, पूरा महल बहुत दूर भरे में होता है। तो मैं वहाँ पर बहुत खुश रहता था और दीवार के चारों तरफ के बाहर जो पूरी दुनिया थी, पूरा जो राज्य था उसका, वहाँ के लोगों के बारे में मुझे कोई परवाह नहीं थी। अब उसका कोई भी कारण हो सकता है कि भाई वो कभी बाहर ना गया हो राजकुमार के रूप में, ना देखा हो उसने बाहर क्या हो रहा है, अब फिर कैसे वो देख ही सकता था जब तक कि वो बाहर ना जाए। Now that I am dead, लेकिन अब I am not alive, I am dead. They have placed me here, तो उन्होंने लाकर मुझे यहाँ पे स्थापित कर दिया, मतलब बड़ा सा बना के और यहाँ पे मुझे स्टैंड करा दिया। I can see now all the ugliness, लेकिन अब मैं चूँकि अब मैं बहुत ऊंचाई पे हूँ तो नीचे जो शहर है मुझे साफ दिखाई देता है। तो मुझे अब अपने पूरे शहर की गंदगी दिखाई दे रही है, बदसूरती दिखाई दे रही है। ब्यूटी का अपोजिट होता है अगली। कहने का मतलब उसे शहर अच्छा नहीं लग रहा। अब अगलीनेस दो प्रकार से हो सकती है, मतलब किसी का शरीर, किसी का चेहरा गंदा हो और किसी का नेचर गंदा हो, समाज की कोई बुराई हो, शहर की गंदगी हो, या लोगों का गरीबीपन, या लोगों की लाचारी हो, मतलब जो अच्छा न लगे वो अगली है आपके लिए। And though my heart is made of lead now, हालांकि अब जो मेरा हार्ट है वो लेड का बना हुआ है। अब देखिए यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट है, यहाँ पे वो कहता है कि ह्यूमन हार्ट था, तब मुझे कोई भी केयर नहीं थी, मतलब कोई परवाह नहीं थी कि बाहर क्या हो रहा है। लेकिन अब जब मैं आई एम डेड नाउ, और जो मूर्ति बनाई गई है वो लेड से बनाई गई है। लेड एक हैवी मेटल होता है ग्रे कलर का, आपने पेंसिल की जो नोक देखी होगी ना उस तरह से।
तब मेरा हार्ट ह्यूमन हार्ट नहीं है, मतलब जब हम मानव रहते हैं तो हम लोगों की परवाह नहीं करते हैं, और जब हमारी डेथ नज़दीक आती है या जब हमारे पर कोई कष्ट होता है तो हम कितना अच्छा बनने की कोशिश करते हैं, ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। तो कॉन्ट्रास्ट ऑफ नेचर दिखाया गया। And can not help but weep, can not help का मतलब मैं कुछ नहीं कर सकता, बट मतलब सिर्फ, वीप मतलब रोना। लेकिन अब जब मेरा हार्ट लेट का बना हुआ है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, बस रोता रहता हूँ, रोता रहता हूँ। यहाँ बट का मतलब है ओनली, मतलब मैं सिर्फ ये काम कर सकता हूँ, रोता रहता हूँ, रोने से अपने आप को रोक नहीं पाता। कैन नॉट हेल्प का मतलब है कि मैं अपने को रोने से रोक नहीं पाता, ये ग्रामेटिकल कंस्ट्रक्शन है। Far in far away in a little street, क्योंकि दूर मुझे दिखाई दे रहा है कि स्ट्रीट पर, रोड पर, सड़क पर या गली में, I can see a thin, मुझे पतला मतलब पतली एक थकी हुई औरत दिखाई दे रही है जो टेबल पर बैठी हुई है। Her little son has a fever, उसके बेटे को बुखार है, but his mother has nothing to give him, लेकिन उसकी माँ इतनी गरीब है कि उसके पास कुछ भी उसके पास देने के लिए नहीं है। Little swallow will you help me, जो रियल स्टोरी है ना वो बहुत ही ज़्यादा और पैथेटिक बना देती है कि उसके जो डायलॉग्स हैं जो रियल हैं, जो Oscar Wilde ने लिखे थे, जहाँ पर वो स्वालो को बुलाता है, स्वालो स्वालो लिटिल स्वालो, इस तरह से, क्या तुम मेरी मदद करोगी? Swallow winter is quickly setting in, अरे भाई ठंडी शुरू होने वाली है, मतलब धीरे धीरे बढ़ रही है। I must fly to Egypt, अरे मैं मिस्र जा रही हूँ। या अगर हम स्वालो को एक मेल बर्ड के रूप में लें तो मैं मिस्र जा रहा हूँ, where it will be warm, जहाँ पर गर्मी होगी। देखिए इजिप्ट जो है ना वो एक डिज़र्ट एरिया है, वहाँ पर टेम्परेचर हाई रहता है, और जहाँ की बात हो रही, जहाँ पर उड़ के वो आया हुआ है, है ना, मतलब वो वास्तव में अपनी जगह से वो हवा में उड़ता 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 वो इजिप्ट जा रहा है। ठंडी में ये लोग यहाँ जाएंगे और गर्मी में वहाँ से हट के फिर यहाँ जाएंगे, तो इसे कहते हैं माइग्रेशन। पक्षियों का माइग्रेशन होता है, तो वो बहुत ही ठंडे प्रदेश के जो पक्षी होते हैं, खासकर साइबेरियन जो बर्ड्स होते हैं, वो इंडिया में भी आ जाते हैं। तो एक नेचुरल फिनोमिना है ये, प्रकृति का अपना एक तरीका है, पक्षी भी समझदार होते हैं। तो कहता है भैया मैं तो इजिप्ट जा रहा हूँ जहाँ पर गर्मी होगी, यहाँ तो ठंडी आने वाली है। All my friends are flying towards that, मेरे जितने भी जो मित्र हैं वो सब तो फ्लाइंग की तरफ उड़ के जा रहे हैं। नाइल नदी जो है ना, जिसे आप नील नदी के रूप में आपने पढ़ा होगा हिंदी में, तो ये इजिप्ट में बहती है और दुनिया की एक बहुत बड़ी नदी है, लॉन्गेस्ट रिवर आप कह सकते हो। नैरेटर कहता है, मतलब जो कहानी सुना रहे वो बताता है, but the happy prince looked so sad, लेकिन जो हैप्पी प्रिंस था वो इतना दुखी दिखाई दे रहा था, that the swallow agreed to help him, कि स्वालो उसके चेहरे को देखकर उस पर दया आ जाती है। यहाँ पे स्वालो का भी करेक्टर पता चल रहा है कि आ, वो देखिए नाइल मतलब वो जा रही है इजिप्ट की तरफ, लेकिन यहाँ पे रुक कर वो आराम करने के लिए रुकी है, थकी होगी, थका होगा ये पक्षी पूरे दिन, लेकिन उसके बावजूद वो even forgetting his fatigue, his journey, वो हेल्प करने के लिए राजी हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए हेल्पिंग नेचर भी हमें मिल रहा है एक वर्च्यू।
प्रिंस कहता है my eyes made of rare sapphires, मेरी जो आँखें हैं वो सफ़ायर की बनी हुई हैं। देखिए ये जेम है जिन्हें हम कीमती पत्थर कहते हैं, नीलमणि या नीलम कह सकते हैं। इनकी कीमत अच्छी खासी होती है। Pluck out one of them, तो ज़रा इसमें से इसको कुपट के निकाल लीजिए, प्लक कर लीजिए, निकाल लो उसमें से मेरी आंखों से, और उस औरत के पास ले जाओ जो बेचारी बैठी हुई है जिसका बेटा बुखार में है। She can sell it to buy some medicine and cure her son, वो इससे दवा खरीद लेगी और अपने बेटे का इलाज कर पाएगी। स्वालो शॉक्ड, स्वालो शॉक्ड मतलब she was, he was surprised कि ऐसा कैसे हो सकता है, प्रिंस अपनी आंखें देने को राजी है। How can it be, I can't do that, मैं नहीं कर सकता इसको, मतलब मैं तुम्हारी आंखें निकालूं, ओहो, I can not do that. Narrator कहता है जो स्टोरी को बता रहा है बीच बीच में, but The Happy Prince insisted, क्योंकि जो स्टोरी है वो एडाप्टेड है। एडाप्टेड का मतलब है जो रियल तो लिखी नहीं गई है, उसको तोड़ मरोड़ को थोड़ा सा छोटा किया गया, इसलिए बीच में नैरेटर को डाला गया कि वो बता देता है बीच में हुआ क्या। लेकिन प्रिंस जो था वो जोड़ देता रहा अपनी बात पे कि भाई मेरी बात मान लो। सो स्वालो प्लग्ड आउट, उसने एक आंख निकाल ली स्टैचू से, और उसके बाद वो पुअर वुमेन के घर तक गया। वो फुदक फुदक के, मतलब हॉप्ड इन, पक्षी जो होते हैं ना, बर्ड्स ना, काफ़ी जो आपने आसपास देखी होंगी, तो वो दोनों पैरों पे आगे पीछे नहीं चलती, कुछ पक्षी इकट्ठा फुदकते हैं, हॉप करते हैं। And laid the sapphire beside the women's sewing, तो वह जो महिला थी ना वो सिलाई का काम करती थी, क्योंकि पूरी स्टोरी नहीं है ना इसलिए आपको नहीं यहाँ पता चला होगा पहले। तो वो कुछ सिल रही थी, वहीं टेबल पर उसे नींद आ जाती है, तो वहाँ पे सिलाई कर रही थी, that is sewing table. Then he gently fanned, उसके बाद उस जो पक्षी था, यहाँ पे देखिए ही दिया गया है तो यहाँ पे मेल बर्ड है, तो फिर अपने पंखों से हवा भी करता है। बॉय फॉरहेड, जो बेटा उसका लेटा होता है ना, तो उसके ऊपर सिर के आसपास जाके वो अपने पंखों को फड़फड़ाता है, जिससे कि उसे हवा लग जाए, क्योंकि देखिए जब बुखार होता है ना तो शरीर पूरा तड़प रहा होता है, गर्म होता है। Swallow, it's strange but I feel warm now, अरे ये बड़ा अजीब सा महसूस हो रहा है, मुझे अब हल्की हल्की गर्मी लग रही है। देखिए यहाँ पे जो वार्म है ना, हाउ कैन इट बी, बच्चा बुखार में है उसे कुछ आराम मिलेगा। यहाँ पे वार्म का मतलब ये है कि मैं इतना अच्छा, यहाँ पे वार्म का मतलब हमें समझना है कि Oscar Wilde अपनी स्टोरी के जरिए बताना चाहते हैं कि जब हम कोई बहुत अच्छा काम करते हैं तो हमारे शरीर, हमारे दिल में बहुत खुशी महसूस होती है, हम्म, एक अजीब तरह की फीलिंग महसूस होती है, कंटेंटमेंट, एक सेटिस्फेक्शन महसूस होता है, दैट इज़ वार्मथ। इसलिए कभी-कभी खुशी-खुशी हम उसके लिए मर जाना पसंद करते हैं जिसे हम बहुत लाइक करते हैं। जैसे आपके पेरेंट्स हैं, है ना, वो दुख दर्द खुशी-खुशी झेल लेते हैं आपके लिए, टॉलरेट कर लेते हैं, सेक्रीफाइस करते हैं, तो कैसे कर ले जाते हैं, just because of these feelings. Though it is really very cold, तो कहता है बाहर तो बहुत ठंडी है लेकिन मुझे तो गर्मी लग रही है, अच्छा लग रहा है मुझे, just because of these kind works.
तो एक काम तो उसने स्वालो ने कर दिया प्रिंस का। नरेटर बताता है कि the next day swallow prepare to fly to Egypt. वो दूसरे दिन जब सुबह उठती है तो सोचती है चलो मैं इजिप्ट के लिए चला जाऊँ। He came to bid the happy, bid मतलब यहाँ पे वो उसको विश करने आता है, जाते समय विश करने के लिए कि हैप्पी प्रिंस को मैं गुड बाय कह दूँ। लेकिन प्रिंस तो अभी कहाँ मानने वाला था, उसके पास जो कुछ है सब लुटा देना चाहता था लोगों के लिए। बट वेट स्वालो, रुको। इन द स्क्वायर बिलो, नीचे चौराहा है, मतलब जहाँ पे चार सड़कें आके मिलती हैं, स्टैंड्स अ लिटिल मैच गर्ल। देखो नीचे एक लड़की खड़ी है जो मैच बोल मतलब मैच बॉक्सेस बेचती है, माचिस वगैरह बेचती है। She has let her matches fall into a puddle and they are spoiled. Puddle मतलब पानी जहाँ पे भरा हुआ है, छोटा सा गड्ढा हो या छोटा सा, मतलब कहीं पे भी पानी भर जाए, दैट इज पडल। एक पॉन्ड में उसके मैचेस गिर गई हैं, अब वो बेकार हो गई हैं, बर्बाद हो गई हैं। स्पॉइल्ड का मतलब they are damaged. Now she has no money to feed her family. अब उसके पास तो पैसा ही नहीं बचा। फीड हर फैमिली मतलब अपने फैमिली के लिए कुछ खाना पीना ले जाना, मतलब फीड का मतलब होता है खिलाना। और फैमिली को खिलाने का मतलब उसकी फैमिली जो है उसके पास पैसा कहाँ रहेगा जिससे वो अपने खाने पीने का सामान खरीद सकें। Pluck out my other eye and give it to her. अच्छा वो पहले एक आँख अपनी निकलवाता है, फिर कहता है मेरी दूसरी भी आँख निकाल लो, ले जाके उसे दे दो। कहानी यहाँ शॉर्ट में है तो जैसा है मैं वैसे ही आपको बता दे रहा हूँ। Swallow, no I can't do that, मैं नहीं कर सकता ऐसे। You will be quite blind and, अरे तब तो तुम ब्लाइंड हो जाओगे, मतलब तुम्हारी दोनों आंखें चली जाएंगी, तो you will be blind. But here again virtue, क्या वर्चू है? टोटल सेक्रीफाइस। सेक्रीफाइस दूसरों के लिए होता है, अपने लिए नहीं होता। वो तो सेल्फिश होते हैं जो दूसरों का बिगाड़ कर और अपना भला करते हैं, दूसरों को कष्ट पहुंचा के अपने को आराम देते हैं, दूसरों का लूट के खुद खाते हैं, दूसरों को परेशान करके खुद आनंद लेते हैं। तो नरेटर कहता है but the Happy Prince was firm, लेकिन हैप्पी प्रिंस जो है अपने बात पर दृढ़ था, मतलब स्ट्रांग था अपनी बात को लेकर कि नहीं मेरी आंख निकाल ही लो। जब आप बिल्कुल अडिग हो जाते हो, डट जाते हो, जो कह दिया तो कह दिया, जो ठान लिया तो ठान लिया, जो करना है तो करना है, पक्का इरादा। हम लेकिन हैप्पी का, हैप्पी प्रिंस का इरादा पक्का था कि नहीं दूसरी आंख ले जाओ। और साथ में बच्चों आपको ये भी ध्यान देना है कि देखिए उसकी जो जर्नी है वो अपनी जर्नी छोड़ के ये स्वालो ये सब काम कर रहा है। So the swallow plucked out the Happy Prince other eye, दूसरी आंख भी निकाल लेता है। He flew over the little match girl and slipped the jewel into the palm of a hand. तो वो उसके बगल से उड़ता है और चुप्पे से जो वो रत्न होता है सफ़ायर है ना, वो उसकी हथेली पे गिरा के निकल जाता है। The little girl was delighted, वो बहुत खुश होती है, एंड रैन होम लाफिंग, खुशी खुशी जाती है। देखिए स्माइल आ गई चेहरे पे, है ना, हंसने लगी लड़की।
यस, आप भी किसी की दूसरे का कारण बनते हैं, उसकी स्माइल का, उसकी लाफिंग का, खासकर जो परेशान हो, तो जो वार्मथ आपकी फीलिंग्स में आएगी ना, उसका, उसको आप खरीद नहीं सकते। Might be some who are watching this video, उनका काइंड करेक्टर इस प्रकार का होगा। Then Swallow came back to the Happy Prince. तो स्वालो फिर हैप्पी प्रिंस के पास लौट के आता है, मतलब दे के। स्वालो कहता है यू आर ब्लाइंड नाउ, अब तो तुम ब्लाइंड हो गए, सो आई कैन नॉट लीव यू। अब देखिए यहाँ पे स्टोरी अडाप्टेड है, अगर रियल स्टोरी होती और उसके मैं सेंटेंस आपको बता रहा होता ना, तो आप अभी तक तो आंसू आपके गिर गए होते हैं। कहते अब तो तुम अंधे हो गए हो, मतलब यू कैन नॉट सी, और अब मैं तुम्हें छोड़ के जाऊंगा नहीं। देखिए यहाँ पर हैप्पी प्रिंस तो जब वो ठीक है, जब वो जीवित था उसने he did not care for the fam the families and the people living outside the walls of the palace, लेकिन अब वो जहाँ रह रहा है वहीं के लोगों के बारे में सोच रहा है। लेकिन ये चिड़िया तो बाहर से आई है ना, इसका क्या लेने देना यहाँ पे। ग्रेट सेक्रीफाइस तो ये स्वालो कर रहा है, जो अपने मित्रों के पास जाना चाहता है, अपनी फैमिली से मिलना चाहता है, पर उन सबको छोड़ छाड़ के वो प्रिंस की मदद कर रहा है। प्रिंस की मदद का मतलब उसके काइंड वर्क में उसकी मदद कर रहा है। तो स्वालो कहता है नहीं, यू ब्लाइंड, मैं नहीं जाऊंगा अब Egypt. No dear Swallow, you must go to Egypt. तो वो कहता है प्रिंस की नहीं, तुम्हें इजिप्ट चला जाना चाहिए, अपनी फैमिली से मिल लेना चाहिए, सब कुछ लुटा के प्रिंस और स्वालो को कह रहा है चले जाओ। Swallow I want to stay with you always, नहीं नहीं, मैं अब तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगा my prince. Narrator the Happy Prince could not see any longer, क्योंकि हैप्पी प्रिंस अब देख नहीं सकता था। But he wanted to know about the people's sufferings, लेकिन वो जानना चाहता था कि लोग कहाँ परेशान हैं, कहाँ दुखी हैं, कहाँ किसको कष्ट है, उनकी सफरिंग क्या है। So Swallow became the Happy Prince's eyes. तो स्वालो अब प्रिंसेस की आई बन गया। आई बनने का मतलब यह है कि वो जाएगा, देखेगा और आके बताएगा। पहले प्रिंस खुद देखता था और बताता था कि जाओ वहाँ मदद करके आओ। अब वो देख नहीं सकता, उसके बावजूद भी जब हमारा टोटल हंड्रेड परसेंट जब हम दूसरे की फ़िक्र कर रहे होते हैं, कोई गुंजाइश नहीं होती जहाँ पे हम अपने बारे में सोच रहे होते हैं, तो हम ऐसे ही फील करते हैं, कोई बहाना नहीं ढूंढते कि अब क्या करें, मैं तो ब्लाइंड हो गया, अब क्या करें, हम तो चल नहीं सकते, अब क्या करें, हम तो लिख नहीं सकते, हमारे हाथ नहीं है। If you want to do for others you can try your best. तो वो अभी भी जानने की कोशिश कर रहा है कि क्या तकलीफ है किसको। So Swallow became the Happy Prince's eyes. He flew into the dark lanes. तो वो अंधेरी गलियों से गुजर कर ऊपर उड़ा। Saw the faces of starving children. वहाँ उसने देखा कि गलियों में भूख से बच्चे परेशान हैं। स्टार्विंग मतलब भूखों मरना, फैमिलीज़ के पास खाना नहीं है। Swallow told the Happy Prince what he had seen. उसके बाद वो आके हैप्पी प्रिंस को बताता है कि उसने क्या देखा था। प्रिंस कहता है I am covered with fine gold. अरे मेरे ऊपर तो गोल्ड की परत चढ़ी हुई है, अंदर से तो वो लेड का बना हुआ था, हम्म, ग्रे कलर का हैवी मेटल है ना, जो देखने में अच्छा नहीं लगता। आपने काली सड़कें देखी होंगी ना, उस तरह का कुछ कुछ, या पेंसिल की नोक जैसा, या जो वाटर पाइप होती है मोटी मोटी, जो अंदर जिनके अंदर बड़ा बड़ा नाले से पानी निकलता है, वो भी। You must take it off, तुम्हें इसे ऑफ मतलब किसी चीज़ से किसी चीज़ को अलग कर देते हैं तो हम ऑफ कर देते हैं। जैसे पेड़ है, हम्म, और पेड़ से पत्तियां गिरी तो ऑफ द ट्री हो जाएगा। The leaves fell off the tree.
कोई चीज़ छत पे है, है ना, वहाँ से गिरी तो फेल ऑफ द रूफ। तो तुम्हें इसे मुझसे अलग करके निकालना होगा, लीफ बाय लीफ, परत दर परत, मतलब धीरे धीरे करके आप इसकी परत को निकालो। स्टिच मतलब जब हम दो चीज़ों को आपस में जोड़ते हैं तो स्टिच करते हैं, टाका लगाते हैं ना, तो तुम्हें उसी प्रकार से इसको निकालना पड़ेगा धीरे धीरे करके। And give it to the poor, और गरीबों को ले जाकर देना पड़ेगा। नरेटर बताता है जो कहानी के बीच में हमें कहानी को छोटा करके बताने की कोशिश कर रहा, leaf after leaf of the fine gold, धीरे धीरे परत करके, परत परत करके, क्योंकि आप कोई चीज़ निकालोगे तो वो धीरे धीरे टुकड़ों में निकलेगी। जैसे दीवार होती, पुरानी दीवार होती तो उसके ऊपर से जो पपड़ियाँ होती निकलने लगती हैं, तो वही है leaf by leaf of the fine gold swallow brought the childrens. तो फिर वो उसको निकाल के लेके आता है और चिल्ड्रंस फेसेस ग्रू रोजियर, वो बच्चों को मतलब यहाँ पे छोटा करके बताया गया है कि जब वो फैमिलीज़ को देता है तो बच्चों के फेसेस ग्रू रोजियर, बच्चों के जो चेहरे होते हैं वो गुलाबी हो जाते हैं। गुलाबी मतलब जान रहे हैं, जब आप दिल से खुशी होते हैं। और पहले क्या थे, बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान थे। And they laughed and played, वे खुश हो गए और खेलना शुरू कर दिया उन्होंने स्ट्रीट में, क्योंकि उन्हें भोजन मिल गया। वो जो फाइन गोल्ड जो था ना, जिसकी परत थी, उसको बेचकर वहाँ से भोजन का इंतजाम किया गया होगा। हमारी ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं तो हम कितने खुश हो जाते हैं। At last the Happy Princess statue look dull करें। अब देखो आँख गायब है, हालांकि उसकी जो तलवार होती है ना उसमें भी मणिक लगा होता है शुरू में, तो वही वो गायब करवाता है, आँख तो बाद में, लेकिन अब स्टोरी पूरी नहीं दी गई यहाँ पे। लेकिन अब स्टैचू बहुत ही ख़राब लग रही थी देखने में। Then the snow and the frost came down. अब धीरे धीरे फिर बर्फ़ भी आ गई और पाला पड़ने लगा है, बहुत ठंडी पड़ती है तो ना रात में आप निकल के बाहर देखते हो तो बूंद बूंद पानी जो है वो ड्रॉप ड्रॉप गिरता रहता है, वो फ्रॉस्ट कुहासा छा जाता है। The poor little swallow grew colder. अब जो पुअर लिटिल स्वालो बेचारा बेचारा जो पक्षी था, जो इजिप्ट में होता, गर्मी में होता, ठंडी से बच जाता है ना, ठंडी उसे परेशान करती, तो उसे बचने जा रहा था वो, और धीरे धीरे उसका बॉडी का टेम्परेचर डाउन होता चला गया और ठंड उसके अंदर प्रवेश करती चली गई। But he would not leave, लेकिन वो हैप्पी प्रिंस को छोड़ने को तैयार नहीं था। He loved the Happy Prince too well, क्योंकि हैप्पी प्रिंस से उतना प्यार करता था, इतना प्यार करता था, उसे छोड़ना नहीं चाहता था। Because Happy Prince here represent the beauty of nature, है ना, जिसमें सारे वर्चूज होते हैं जो मैंने आपको शुरू में बताए थे। और साथ ही साथ जो स्वालो है ना, उसका तो कुछ भी लेना देना नहीं था यहाँ से, उसका तो ज़्यादा सेक्रीफाइस है, क्योंकि वो जा सकता था पर वो उसको अकेला छोड़ के जाना नहीं चाहता। Finally the bird knew he was going to die. फिर धीरे धीरे ऐसा समय आया कि इतनी ठंड उसने लगने लगी कि उसे लगा कि अब वो ख़त्म हो जाएगा। He had just enough strength, अब उसके पास बस इतनी सी ताकत बची थी कि fly up to the prince's shoulders, कि वो प्रिंस के शोल्डर पे जाके बैठ सके।
Swallow, goodbye dear prince, dear prince bye bye, अलविदा, अब मैं चलता हूँ। Prince, I am glad that you going to Egypt. Prince खुश होता है कि चलो मुझे बहुत खुशी है कि अब तुम इजिप्ट जा रहे हो। लिटिल स्वालो अपनी फैमिली से मिलने के लिए। ये अब स्टे टू लॉन्ग here, तुम यहाँ बहुत समय रुक गए ना। Thank you for all your help, तुमने जो भी मदद की उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बच्चों हमें थैंक यू ज़रूर कहना चाहिए, चाहे हमारे पेरेंट्स हों चाहे जो भी हों। Whoever does something good to us, we should be thankful to them. I love you, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। What does love mean? When you put someone before you and how much, that much you love. जैसे पेरेंट्स हैं तो they keep you before them, सबसे पहले आप हैं उनके लिए, आपका भोजन, आपका पहनना, आपकी खुशी और आपका डिसिप्लिन भी, मतलब आपके कैरियर के लिए, आपके जीवन के लिए क्या सही है ये बाद में सोचते हैं, पहले आपका सोचते हैं। This is love. Swallow, it is not Egypt that I am going to. अरे नहीं, मैं इजिप्ट नहीं जा रहा हूँ, but to the house of death, my God. लेकिन अब मैं मौत के घर जा रहा हूँ, यानी I am going to die, मैं ये दुनिया छोड़ के जा रहा हूँ। गुड बाय डियर प्रिंस, मेरे प्यारे प्रिंस, अलविदा, बाय बाय। नैरेटर फिर वो कहानी सुनाने वाला बताता है, यानी किस The Happy Prince. उसके बाद वो अपने जो बर्ड होता है वो हैप्पी प्रिंस को एक बार किस करता है with out of love and fell down dead, और नीचे आके पड़ जाता है and he dies at the moment. अब देखिए प्रिंस भी dead and this bird is also dead, लेकिन उस मौत में दिव्यता होती है, डिविनिटी होती है। When we die for someone else in kindness, in sympathy, for great cause. At that moment, उसी क्षण, जैसे मतलब जो वो पक्षी मरता है, एट दैट मोमेंट उसी क्षण अ क्रैक साउंडेड, एक दरार पड़ने की आवाज़ आती है, कड़कड़ाहट, स्टैचू के अंदर दरार पड़ जाती है। The prince's heart had snapped right in two. तो उसका जो हार्ट होता है, जो लेड का बना होता है ना, उसके दो टुकड़े हो जाते हैं, मतलब उसमें बीच में एक दरार पड़ जाती है। यानी हम ये कह सकते हैं कि प्रिंस उसे बर्दाश्त नहीं कर पाता उसकी डेथ को। और डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग्स हम निकाल सकते हैं। हम ये भी निकाल सकते हैं कि जो, जो प्रिंस होता है अपने हार्ट में उसे बसा लेता है, एक पार्ट उसका और एक पार्ट में ये बर्ड, उसका दिल टूट जाता है इसके डेथ के साथ ही। The great sacrifice made by this bird. हालांकि पूरी कहानी नहीं है, पूरी कहानी तो इस प्रकार से थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि जिन लोगों ने स्टैचू को खड़ा किया होता है ना, तो रात को, ओ सॉरी, सुबह अर्ली मॉर्निंग में जब मेयर होता है उस सिटी का, जब गुजरता है तो वो देखता है अरे ये तो बड़ा बदसूरत लग रहा है, क्योंकि सोना गायब होता है, आँख गायब होती है, है ना, तब तब तो कहता है इसे हटा दो यहाँ से, और फिर उसे हटा दिया जाता है। और ये होता है कि इसे मेल्ट कर दो ले जाके, है ना, जहाँ पे, अ, मेटल वगैरह मेल्ट होता है। और उसके बाद हम इससे क्या बनाएंगे, तो आपस में झगड़ा करते हैं कि मेरी स्टैचू बनेगी, मेरी स्टैचू बनेगी, बट वो उसे जो मेल्ट कर रहे होते हैं ना, तो वहाँ पे जो फाउंड्री होती है, वहाँ का जो मुखिया होता है, अ, वो देखता है कि पूरी स्टैचू मेल्ट कर जा रही है, पर इसका जो हार्ट है ना वो मेल्ट नहीं कर रहा। हम्म, it is strong not melting.
Because it was a bond of love and sacrifice. कोई नहीं तोड़ सकता इसे, कोई नहीं मोड़ सकता इसे, कोई बर्बाद नहीं कर सकता इसको, कोई स्पॉइल नहीं कर सकता ऐसी फीलिंग्स को। तो उसे वो ले जाके कूड़े में फेंक देते हैं और जहाँ कूड़े में फेंकते हैं वहीं पे वो बर्ड भी पड़ा होता है, क्योंकि वो ले जाके उसे फेंक देते हैं ना, वो पक्षी मरा होता है। जब मेयर देखता है, कहता है यहाँ तो पक्षी मरते हैं, हम we can not allow birds to die here. और उसके बाद गॉड, जो अंत है स्टोरी का, तो वो अपने एक एंजल को बोलता है कि जाओ पृथ्वी से दो बेशकीमती चीज़ें ले, इस शहर से दो बेशकीमती चीज़ें लेके आओ। तो वो इस हार्ट को लेके जाता है और इस बर्ड को लेके जाता है और गॉड कहता है you have brought the right things, तुम सच में इस शहर की दो बेशकीमती चीज़ें लेके आए हो। अब प्रिंस यहाँ पे रहेगा and he will praise me, यही वर्ड्स हैं उसके अंदर। और जो ये स्वालो पक्षी है ये और भी बेटर मेरे गार्डन में गाएगा। मेयर और उसके आदमियों ने उसका, उसकी कदर नहीं की क्योंकि उन्हें ब्यूटी पसंद थी, अब ब्यूटी एक्सटर्नल ब्यूटी, और गॉड को इंटरनल ब्यूटी पसंद होती है जो वर्चूज़ के थ्रू हमें मिलती है, हम लोगों को उससे मदद करते हैं। तो ये स्टोरी यहाँ पे ख़त्म है और इसका जो भी आपको सोल्यूशन है, मतलब Magnolia Class 5 की बुक का है ये लेसन, तो सब आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा, नहीं आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, पीडीएफ बाई कर सकते हो। इसके अलावा आपको डाउट है, कोई क्वेश्चन है आपके माइंड में, कुछ क्लियरेंस आप चाहते हो, तो आप पेड ऑनलाइन मीट के ज़रिए हमसे आप एक क्लास अरेंज करा सकते हो। सिर्फ ट्यूटोरियल ख़त्म करते हैं, किसी दूसरे ट्यूटोरियल में आपके साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए bye bye, study well and take care.